हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मानव जनित आपदा के बारे में। मानव जनित आपदा को मानव निर्मित आपदा भी कहा जाता है, तो कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों सेम चीज़ है, ठीक है। तो आज के वीडियो में हम लोग मानव जनित आपदा और मानव जनित आपदा के प्रकार के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, अच्छा तरीके से समझने का प्रयास कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो जानते हैं हम लोग मानव जनित आपदा है क्या। देखिए, वैसी आपदा होती है जो कि मानव मतलब जानबूझ करके लाता है, ठीक है। जानबूझ करके जो आपदा लाया जाता है उसको बोलते हैं मानव जनित आपदा या मानव निर्मित आपदा। देखिए, मानव जनित आपदाएं मानवीय गतिविधियों के कारण होने वाली विनाशकारी घटनाएं होती हैं। इनमें मानव इरादे, लापरवाही या मानव निर्मित प्रणाली की विफलता से जुड़ी त्रुटि का तत्व होता है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पे नागासाकी पे जो परमाणु हमला हुआ था वो अमेरिका करवाया था, ठीक है। तो कभी-कभी जो है द्वितीय विश्व युद्ध में ये हुआ था घटना 1945 में, ठीक है। तो 1945 में जब हिरोशिमा और नागासाकी पर अमेरिका ने बम गिराया था तो जापान के ये दोनों शहरों का पूरा विनाश हो गया, ठीक है, पूरा विनाश। तो ये क्या है, एक मानव निर्मित आपदा है, ठीक है। मानव ने खुद ऐसी आपदाओं को बनाया है, ठीक है। तो ये कहें तो मानव इरादा था, मतलब कि अमेरिका के सैनिकों का ये इरादा था कि हमें जो है जापान को बर्बाद करना है, ठीक है। तो इस तरह से इसमें कुछ लापरवाही से भी ऐसी आपदा आती है और कुछ मानव इरादे भी इसमें शामिल होते हैं, ठीक है। चलिए, अब तो आप समझ गए कि मानव जनित आपदा या मानव निर्मित आपदा क्या है, कि मतलब ऐसी आपदा जो मानव खुद इसका निर्माण करता है, ठीक है, लापरवाही के कारण या फिर अपने इरादे से, ठीक है, या कुछ विफलता के कारण। चलिए, अगला है मानव जनित आपदाओं के कुछ उदाहरण। देखिए, कुछ उदाहरण में देख लीजिए, जैसे अपराध, आगजनी, नागरिक अव्यवस्था, आतंकवाद, युद्ध, जैविक रासायनिक खतरा, साइबर हमले, बांध निर्माण, रेल दुर्घटनाएं, नाव दुर्घटनाएं, विश्व युद्ध, गृह युद्ध, यातायात के अन्य दुर्घटनाएं, जटिल आपात स्थिति, संघर्ष, औद्योगिक दुर्घटनाएं, भगदड़, परिवहन, ठीक है, परिवहन दुर्घटनाएं, पर्यावरण क्षरण और प्रदूषण। तो ये सब ऐसी चीज़ें हैं जो मानव जनित आपदा है, ठीक है। जैसे अपराध, पहला उदाहरण ही देख लीजिए, अपराध। अपराध मानव स्वयं करता है, ठीक है, अपने इरादे से करता है।
ठीक है, आगजनी, लापरवाही के कारण आग लगता है कहीं कहीं पे, ठीक है, कहीं कहीं पे तो जानबूझकर भी आग लगा दिया जाता है। तो ये सब चीज़ें मानव जनित आपदाएं कहलाती हैं। आगे बात करते हैं हम लोग कि मानव निर्मित आपदा के प्रकार क्या हैं। देखिए चार प्रकार के होते हैं टोटल, ठीक है, चार प्रकार के। और पहला क्या है कि जानबूझकर या इच्छित कार्य के द्वारा लाई गई आपदा, ठीक है, जानबूझकर या इच्छित कार्य के द्वारा लाई गई आपदा। इसमें 1945 में जो द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अमेरिका द्वारा जापान के हिरोशिमा पर परमाणु बम गिराना, ये एक जानबूझकर और इच्छित कार्य था, ठीक है, मतलब कि अमेरिका की इच्छा से ये काम हुआ था कि जापान जो है इसका जापान का हिरोशिमा शहर बर्बाद हो गया, ठीक है, तो ये आपदा एक जानबूझकर की गई आपदा थी, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल के तौर एग्जाम्पल से ही मैं आपको समझाने वाला हूँ। देखिए अगला है लापरवाही के कार्य के द्वारा लाई गई आपदा, मतलब लापरवाही के द्वारा आई हुई आपदा। देखिए 3 या 4 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को जब भारत की जो भोपाल गैस त्रासदी हुई थी, ठीक है, वो एक लापरवाही के चलते हुई थी, ठीक है, एक लापरवाही के कारण हुई थी भोपाल गैस त्रासदी, तो ये लापरवाही के कार्य में आएगा, ठीक है। अगला है अनिच्छित कार्य। तो देखिए लापरवाही के कारण भोपाल गैस त्रासदी हुई थी, ठीक है, और ये भोपाल गैस त्रासदी जो है एक पूरी तरह से बहुत बड़ी आपदा थी, ठीक है, जो 3 और 4 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को हुई थी। तो ये है लापरवाही के जो है प्रकार में ये आएगा, ठीक है, क्योंकि ये आपदा लापरवाही के कारण हुई थी। अब अगला है अनिच्छित कार्य। जो अनिच्छित कार्य से जो आपदाएं आती हैं उसको बोलते हैं अनिच्छित कार्य से आने वाली आपदाएं। इसमें आएगा भूमंडलीय उष्मीकरण। भूमंडलीय उष्मीकरण देखिए अब ना चाहते हुए भी होता है। पृथ्वी का तापमान क्यों बढ़ रहा है? मानव क्रियाओं के कारण हो रहा है, लेकिन ऐसी तो हमारी इच्छा नहीं है कि पृथ्वी का वातावरण जो है गर्म हो, तो ये एक अनिच्छित कार्य से होने वाली आपदाएं हैं। नेक्स्ट है जलवायु परिवर्तन, ना चाहते हुए भी हो रहा है, ठीक है। पर्यावरण प्रदूषण ना चाहते हुए भी हो रहा है, ठीक है, तो ये सभी अनिच्छित कार्य के श्रेणी में आएंगे। अगला है लापरवाही तथा बद इंतजामी के सम्मिलित कार्य।
तो देखिए, कुछ कार्य लापरवाही और बद इंतजामी, बद इंतजामी का मतलब होता है कि अच्छे तरीके से इंतजाम नहीं करने के कारण, ठीक है, तो लापरवाही और बद इंतजामी के कारण जो आपदाएं आती हैं, जैसे रेल दुर्घटनाएं, ठीक है। अभी हालांकि उतना टेक्नोलॉजी ज़्यादा नहीं है भारत में कि अभी जो है रेल दुर्घटनाओं को रोका जा सके, ठीक है। हालांकि ये कभी-कभी लापरवाही से भी हो, हो जाता है और कभी-कभी बद इंतजामी से भी हो जाता है। हालांकि बद इंतजामी तो अभी है ही, ठीक है, भारत में अभी इंतजाम उतना अच्छा नहीं है कि रेल दुर्घटनाओं को रोका जा सके। अगला है सड़क दुर्घटनाएं, कभी-कभी लोगों की लापरवाही से भी हो जाता है, ठीक है, और बद इंतजामी तो है ही, सड़क पर गड्ढे हैं, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो जिसके कारण सड़क दुर्घटना होता है। अगला है हवाई दुर्घटनाएं। अब हवाई दुर्घटनाएं किसके कारण होता है? कभी लापरवाही के कारण भी हो जाता है तो कभी बद इंतजामी के कारण भी हो जाता है। अगला है सागरों में जलयानों की दुर्घटनाएं। अब जो सागर में, समुद्रों में जो जलयान जो डूब जाते हैं, जहाज़ बड़े-बड़े डूबते हैं, वो तो वो भी लापरवाही के कारण हो जाते हैं कभी-कभी, और कभी-कभी बद इंतजामी के कारण भी हो जाते हैं। तो इस तरह से ये चार प्रकार हैं और चारों में आप समझ चुके हैं कि कौन-कौन से प्रकार में जो है कौन सी दुर्घटना आएगी, ठीक है। तो आई होप कि आपको सब कुछ बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा, और कोई सवाल है, कन्फ्यूजन है तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।